तो बुद्धि से संबंधित हम टॉप 50 क्वेश्चंस लेकर आए हैं। क्या आप सभी लोग तैयार हैं ये टॉप 50 क्वेश्चंस को अटेंड करने के लिए? तो चलिए शुरुआत करते हैं, जिसमें से पहला प्रश्न आपके स्क्रीन पर है। प्रश्न पूछा गया कि बच्चे की बुद्धिलब्ध 90 से 110 के मध्य है तो वह किस कैटेगरी पर आएगा? सामान्य बुद्धि, प्रखर बुद्धि, उत्कृष्ट बुद्धि या प्रतिभाशाली। तो आप सभी लोग जानते हैं, सभी ज्ञानी सर्वव्याख्याता लोग हैं, भावी अध्यापक अध्यापिकाएं हैं। जब भी आप इक्यानवे से लेके 109 के मध्य जो भी आपके बुद्धिलब्ध पूछी जाती है वह सामान्य ही बुद्धिलब्ध कहलाएगी। जी हाँ, ये आपको ध्यान रखना है। तो एग्जाम के लिए गोल्डन वीडियो है, गोल्डन अपॉर्चुनिटी है आप सभी के लिए। चलिए बात करते हैं सेकंड प्रश्न की बात कर लेते हैं। दूसरा प्रश्न आपके स्क्रीन पर क्या कह रहा है कि बाल मनोविज्ञान के आधार पर कौन सा कथन सर्वोत्तम होगा? सारे बच्चे एक जैसे होते हैं, प्रत्येक बच्चा विशिष्ट होता है, कुछ बच्चे विशिष्ट होते हैं, कुछ बच्चे एक जैसे होते हैं। तो आप सभी लोग एक शिक्षक हैं, अध्यापक अध्यापिका बनने जा रहे हैं, तो आपके अकॉर्डिंग देखा जाए यहाँ पे जो सही आंसर होगा वह कौन सा होगा? देखिए, बाल मनो मनोविज्ञान के आधार पर अगर सर्वोत्तम प्रश्न पूछ रहा है तो एक शिक्षक के लिए प्रत्येक बच्चा जो होता है वह विशिष्ट होता है। Second option is the right answer. No doubt सारी चीज़ें आप समझ पा रहे होंगे, I hope सभी लोग समझ गए होंगे। बात करेंगे अगले प्रश्न की। अगला प्रश्न है, बच्चे के निःशुल्क एवं अनिवार्य शिक्षा का अधिकार अधिनियम कितने वर्ष के बच्चे के लिए लागू होता है? तो सभी मेरे प्यारे मित्र जानते हैं, जब भी निःशुल्क अनिवार्य शिक्षा अधिनियम की बात की जाती है, आर टी एक्ट 2009 की बात की जाती है, तो 6 से लेकर 14 वर्ष तक के बच्चों के लिए इस शिक्षा अधिकार अधिनियम के तहत बच्चों के लिए निःशुल्क और अनिवार्य शिक्षा का अधिकार अधिनियम बना गया, बनाया गया है। तो 6 से लेकर 14 वर्ष तक के बच्चों की बात कर रहे हैं। अगला प्रश्न है, शिक्षक को ज्ञान होना चाहिए। देखिए, शिक्षक को किसका ज्ञान होना चाहिए, सभी लोग बताइए। अध्यापन विषय का, बाल मनोविज्ञान का, शिक्षा संहिता का या अध्यापन विषय एवं बाल मनोविज्ञान दोनों का ज्ञान होना चाहिए। देखिए, शिक्षक को ज्ञान कैसा होना चाहिए, आप, आपका ज्ञान कैसा होना चाहिए, आप स्वयं सोचिए अपने आप में। आपको ज्ञान किसका होना चाहिए? आपको ज्ञान अध्यापन विषय एवं बाल मनोविज्ञान दोनों का होना चाहिए, क्योंकि आप बच्चों को भी पढ़ा रहे हैं और जो विषय पढ़ा रहे हैं उसका भी आपको ज्ञान होना चाहिए। I hope सभी लोग अच्छे तरीके से समझ पा रहे होंगे। आइए बात करते हैं आपके अगले प्रश्न की। अगला प्रश्न आपकी स्क्रीन पर आ गया है कि एक बच्चे की वृद्धि और विकास के अध्ययन की सर्वाधिक अच्छी विधि कौन सी होती है? देखिए, कोई भी बच्चा होगा उसके वृद्धि और विकास के सर्वाधिक अध्ययन की अच्छी विधि क्या वह मनोविश्लेषण विधि है, तुलनात्मक विधि है, विकासी विधि है या सांख्यिकी विधि हो जाएगी। मेरे सभी प्यारे प्यारे मित्रों की प्यारी प्यारी बहनें, गृहिणी, सभी कमेंट कीजिएगा। यहाँ पे कमेंट बॉक्स बताना है कि टॉप 50 में से आपका स्कोर कितना है, आपका फीडबैक कितना है।
तो किसी भी बच्चे की वृद्धि और विकास के अध्ययन की सर्वाधिक जो अच्छी विधि मानी जाती है वह विधि मानी जाती है विकासी विधि, क्योंकि वृद्धि और विकास की बात कर रहे हैं तो विकासी विधि सबसे बेस्ट हो जाएगी यहाँ पे। किसी भी प्रश्न, किसी भी ऑप्शन पर अगर आपको प्रॉब्लम है आप लोग कमेंट कर सकते हैं, फीडबैक कर सकते हैं। आइए बात करेंगे अगले प्रश्न की। दोस्तों समाजीकरण वह प्रक्रिया जिसमें बच्चे और वयस्क सीखते हैं, परिवार से सीखते हैं, विद्यालय से सीखते हैं, साथियों से सीखते हैं या इन सभी से सीखते हैं। जिनको भी सी टेट एग्जाम को फतेह करना है, टी टी एग्जाम को फतेह करना है, अपनी टी टी फैमिली से जुड़ जाइएगा, क्योंकि ये सारी फ्री ऑफ कॉस्ट क्लासेज यहाँ पे होती हैं। Free of cost notes material सबको मिलता है। तो साथ ही साथ इंस्टाग्राम फेसबुक पेज को भी हमारे फॉलो कीजिए और टेलीग्राम ग्रुप से जुड़िए, जहाँ पे आपको ढेर सारे हज़ारों पीडीएफ फाइल आपको वहाँ पे ऑलरेडी अपलोडेड हैं जो आपके लिए है। तो समाजीकरण की ऐसी प्रक्रिया जिसमें बच्चे और वयस्क दोनों सीखते हैं, तो परिवार से भी होगा, विद्यालय से भी होगा, साथी ये सारे हो गए, क्योंकि समाजी समाज में परिवार, विद्यालय, साथी सब कुछ आ जाते हैं, इसलिए D option is the right answer. अगला प्रश्न आपकी स्क्रीन पर आ चुका है। गार्डनर ने सात बुद्धि के अधिमान निर्धारित किए हैं, इनमें से कौन सा नहीं है? देखिए गार्डनर की बात करते हैं जिन्होंने स्थान संबंधी बुद्धि का अधिनियम निर्धारित किया, अंतर्वैयक्तिक बुद्धि का अधिनियम का निर्धारित किया, भाषात्मक बुद्धि का निर्धारित किया, लेकिन भावात्मक बुद्धि का निर्धारित नहीं किया है। इसलिए according to question right option number B. कोई भी डाउट हो बेफिक्र आप लोग कमेंट कर सकते हैं, फीडबैक कर सकते हैं। आइए बात करेंगे आपके अगले प्रश्न की। अगला प्रश्न बहुत इंटरेस्टेड दोस्तों दिया गया है कि सहयोगात्मक राजनीति की किस श्रेणी में महिलाएँ निम्न से संबंधित नहीं होती। अब देखिए इस प्रश्न को समझ लीजिएगा, इस लाइन को समझ लीजिएगा, सारे क्वेश्चन आप समझ जाएँगे। सहयोगात्मक राजनीति की श्रेणी में महिलाएँ निम्न संबंधित नहीं हैं, तो ये जानना जरूरी है कि जो सहयोगात्मक राजनीति होती है उसमें किस श्रेणी में महिलाएँ संबंधित होती हैं। उसमें स्वीकार्यता होता है, क्रांति होती है, अनुकूलन होता है, लेकिन प्रतिरोध नहीं होता। इसलिए सहयोगात्मक राजनीति की प्रतिरोध किस श्रेणी में महिलाएँ निम्न से संबंधित नहीं होती, तो प्रतिरोध से संबंधित नहीं होती। नो डाउट सभी लोग समझ गए होंगे। ठीक है, आइए बात करते हैं अगले प्रश्न की। अगला प्रश्न आपकी स्क्रीन पर आ चुका है। बहुत अच्छा प्रश्न पूछा गया है कि यदि एक बच्चे की मानसिक आयु पाँच वर्ष है तथा वास्तविक आयु चार वर्ष है तो उस बच्चे की बुद्धिलब्ध क्या होगी। इसके लिए फार्मूला होता है, ऑलरेडी बता चुके हैं। इसके लिए हमारा फार्मूला होता है कि एम ए अर्थात मानसिक आयु, उसके बाद वास्तविक आयु और उसमें सौ में गुणा कर देना है। चार को काटेंगे पच्चीस आएगा, पच्चीस पंचे एक सौ पच्चीस होता है। तो किसी भी बच्चे की मानसिक आयु पाँच वर्ष है और उसकी वास्तविक आयु चार वर्ष है। वास्तविक मतलब जो उसकी चार वर्ष का बच्चा है लेकिन बुद्धिलब्ध उसकी पाँच वर्ष बच्चे के समान है, यानी एक वर्ष आगे कह रहा है तो उसकी बुद्धिलब्ध अधिक हो जाएगी, इसलिए 125 इज़ द राइट आंसर. और फार्मूला जो हमने बताया है उस फार्मूले से किस कोई भी बुद्धिलब्ध आप आईक्यू निकाल सकते हैं, जिनमें आपका एमए हो, सीए हो, यानी मानसिक आयु, वास्तविक आयु, या आईक्यू दिया रहता है, मानसिक वास्तविक आयु निकालना होता है, तो दोनों चीज़ें आपकी निकल आती हैं।
अगला, विद्यालयी क्षेत्र में रचनात्मक निर्धारकों को जानने के लिए इनमें से कौन सा उपागम नहीं होगा? देखिए, ये जानना जरूरी है आप सभी के लिए कि विद्यालय क्षेत्र में रचनात्मक निर्धारकों को जानने के लिए कौन सा उपागम है, जिसमें आपका वार्तालाप कौशल होता है, परियोजना कार्य होता है, मौखिक प्रश्न होते हैं। ये तीनों ऐसे ऑप्शन हैं जो विद्यालय क्षेत्र में रचनात्मक निर्धारकों के लिए जानने के लिए उपागम होते हैं। लेकिन एक बहुविकल्पी जो प्रश्न होता है यह विद्यालय क्षेत्र में रचनात्मक निर्धारकों के जानने के लिए उपागम नहीं होता है, इसीलिए यही तो पूछा जा रहा है। तो अकॉर्डिंग टू क्वेश्चन हमारा बी ऑप्शन यहाँ पे सही हो जाएगा। तो नो, नो डाउट सारी चीज़ें आपकी क्लियर हो गई हैं। आइए बात करते हैं अगले प्रश्न की। अगला प्रश्न है कि मनोविज्ञान शिक्षा का आधारभूत विज्ञान है, यह किसने कहा है? स्टेटमेंट सभी को पता, परिभाषाएं पूछी जाती हैं। तो मनोविज्ञान शिक्षा का आधारभूत विज्ञान है किसने कहा है? आपके स्क्रीनर ने कहा है, नोट कर लीजिएगा। इसके बाद बात करते हैं अगले प्रश्न की कि आधुनिक मनोविज्ञान का अर्थ क्या होता है। आधुनिक मतलब जो अब का चल रहा है, उन्नीसवीं सदी का जो चल रहा है मनोविज्ञान, इसका अर्थ क्या होता है? मन का अध्ययन, आत्मा का अध्ययन, शरीर का अध्ययन या व्यवहार का अध्ययन। कहते हैं ना, हमेशा अपनी ज़िंदगी में व्यवहार बना के चलना चाहिए, क्योंकि पैसा कमा सकते हैं लेकिन व्यवहार कमाना, व्यवहार भी कमा सकते हैं, लेकिन एक बार अगर चला जाए तो दोबारा व्यवहार कमाना बहुत कठिन होता है। पैसे तो आप फिर भी कमा सकते हैं। तो आधुनिक मनोविज्ञान का अर्थ ही होता है व्यवहार का अध्ययन। D option is the right answer. आइए बात करते हैं अगले प्रश्न की। हिंदी अक्षरों को बालक किस आयु में पहचानने लगता है? ये सारे बुद्धि Inteligence से संबंधित आपके प्रश्न हैं। हिंदी का कोई अक्षर है बालक किस आयु में पहचानने लगेगा? तीन वर्ष, चार वर्ष, पाँच वर्ष, छः वर्ष। कि ये का लिखा हुआ है, ये खा लिखा हुआ है, ये अंगा लिखा हुआ है, ये चार चम्मच लिखा हुआ है। बच्चा किस आयु में पहचानने लगता है? हिंदी के अक्षर तो यही कहलाएंगे। तो बच्चा जब लगभग कह सकते हैं पहली क्लास में जाता है या लगभग कह सकते हैं पाँच वर्ष में बच्चा जो है हिंदी अक्षरों को जो है पहचानने लगता है। आपके अकॉर्डिंग क्या है, आप लोग भी अपना फीडबैक कर सकते हैं, क्योंकि आपका एक एक फीडबैक सर्वोपरि है, सर्वमान्य है। जायसवाल सर आप सभी का अभिनंदन स्वागत करते हैं। प्रश्न है, बुद्धिलब्ध मापन के जन्मदाता कौन है? क्या वह स्टर्न है, बिने है, टर्मैन है या इनमें से कोई नहीं? अगर आपको पता है आप लोग भी कमेंट कर सकते हैं। तो बुद्धिलब्ध मापन के हमारे जन्मदाता और कोई नहीं, टर्मैन कहलाते हैं। नोट कर लीजिएगा। आइए बात करते हैं अगले प्रश्न की। अगला प्रश्न है, एलेक्सिया क्या होता है? क्या वह पढ़ने की क्षमता है, लिखने की, सीखने की, सुनने की? ये जो चार क्षमताएं हैं, चार क्षमताएं से एक प्रश्न आएगा, अपने दिमाग में नोट कर लीजिएगा एग्जाम में। लेकिन अगर आपका एलेक्सिया पूछा जाता है तो वह एलेक्सिया क्या किससे संबंधित होता है?
पढ़ने संबंधी हो जाता है एलेक्सिया। डिसग्राफिया होता है, लिखने संबंधी हो जाता है, ठीक है। तो ये ऐसी क्वेश्चंस है जो पूछे जाते हैं आपके एग्जाम के, जैसे इंपॉर्टेंट है सारे क्वेश्चंस। अगला है, शिक्षा मनोविज्ञान की उत्पत्ति का वर्ष कौन सा माना जाता है? तो लगभग सभी लोग जानते ही होंगे क्या माना जाता है, उन्नीसवें। जी हाँ, शिक्षा मनोविज्ञान की उत्पत्ति का, उत्पत्ति का वर्ष उन्नीस सौ माना जाता है। अगला प्रश्न है दोस्तों, पियाजे जी की औपचारिक संक्रियात्मक अवस्था किस आयु अवधि तक मानी जाती है? देखिए, जीन पियाजे जी ने चार अवस्थाएँ बताई हैं, आप सभी लोग परिचित होंगे। पहली अवस्था होती है जन्म से लेकर दो वर्ष, यह हमारी प्रथम अवस्था होती है, संवेदी गामक अवस्था कहलाती है। दूसरी पूर्व संक्रियात्मक अवस्था दो से लेकर सात वर्ष, तीसरी सात से लेकर ग्यारह वर्ष मूर्त संक्रियात्मक अवस्था, चौथी होती है अमूर्त या औपचारिक संक्रियात्मक अवस्था। तो औपचारिक संक्रियात्मक अवस्था यानी अमूर्त संक्रियात्मक अवस्था यानी ग्यारह से लेकर पंद्रह वर्ष तक की अवस्था जीन पियाजे जी की चतुर्थ अवस्था की बात करेंगे। दोस्तों, जड़ बुद्धि वाले बालक की बुद्धिलब्ध कितनी होगी? जो बालक होंगे जिनकी बुद्धिलब्ध जड़ बुद्धि कहलाती है, और ऐसे बालकों को किस श्रेणी में रखा जाता है? तो इकहत्तर से कम में रखा जाता है। बुद्धिलब्ध जिनकी इकहत्तर से कम है, ऐसे बालक को जड़ बुद्धि बोला जाता है या जड़ बुद्धि कैटेगरी पर रखा जाता है। अगला प्रश्न देखिएगा। अगला प्रश्न है, गर्भ में बालक को विकसित होने में कितने दिन लगते हैं? कोई भी बालक है उसको गर्भ में विकसित होने में लगभग कितने दिन लगते हैं? एक सौ पचास, दो सौ अस्सी, तीन सौ नब्बे या चार सौ साठ? सभी बताइएगा। तो आप सभी लोग जानते हैं कोई भी बालक उसको गर्भ में विकसित होना है तो उसके लिए मिनिमम एवरेज जो है टू एट्टी डेज, जी हाँ, दो सौ अस्सी दिन जो है लग जाते हैं। और अगला क्वेश्चन बहुत इंपॉर्टेंट है कि नवजात शिशु का भार कितना होता है? छः, सात, आठ, नौ पाउंड में अगर पूछा जाता है तो लगभग एवरेज जितना माना गया है एवरेज सात पाउंड माना गया है। जी हाँ, नवजात शिशु का भार एवरेज जो है सात पाउंड के बराबर माना गया है। अगला प्रश्न है, किस मनोवैज्ञानिक ने अपने तीन वर्षीय पुत्र का अध्ययन किया? क्या वह मनोवैज्ञानिक पेस्टोलॉजी है, वाटसन है, स्टेनले हॉल है या जेम्स स्ले है? अगर आपको पता है बेफिक्र आप लोग कमेंट कर सकते हैं, फीडबैक कर सकते हैं। जायसवाल सर आप सभी का अभिनंदन स्वागत करते हैं। तो जिस मनोवैज्ञानिक ने अपने तीन वर्षीय पुत्र का अध्ययन किया, ऐसे महान मनोवैज्ञानिक आपके पेस्टोलॉजी कहलाते हैं, नोट कर लीजिएगा। अगला प्रश्न, इनमें से विकसित अवस्था या विकास अवस्था कौन सी कहलाती है? तो विकास की अवस्था क्या वह गुणात्मक है, संख्यात्मक है, निश्चित आयु तक चलने वाली या शारीरिक अंगों में परिवर्तन का सूचक कहलाता है। तो आप सभी लोग जानते हैं, ज्ञानी सर्वविख्याता लोग हैं कि इनमें से जो विकास की अवस्था हमारी कहला जाती है, विकास की अवस्था हमेशा जो क्या होती है, गुणात्मक रूप में होती है या गुणात्मकता कहला जाती है।
अगला है बालक का विकास होता है, तो सभी लोग लगभग जानते होंगे, ये प्रश्न इंपॉर्टेंट है। बालक का विकास हमेशा जो है आप सभी लोग जानते हैं सिर से पैर की तरफ होता है। अगर पूछा जाता है बालक का सर्वप्रथम निर्माण कब किसका होता है, तो बालक का सर्वप्रथम निर्माण सिर ही होता है। इसलिए बालक का विकास सिर से पैर की तरफ हम हमेशा बोलते हैं और एग्जाम में बोला जाता है, Pedagogy बाल विकास सीडीपी में भी बोला जाता है। बालक में संस्कारों का प्रारंभ कहाँ से होता है? विद्यालय से, परिवार से, सिनेमाघर से या खेल के मैदान से? बालक में संस्कारों का प्रारंभ कहीं ना कहीं परिवार से ही होता है। परिवार से ही बच्चा सीखता है बड़ों से कैसे बात करना, ठीक है, अपने घर वालों से कैसे बात करना। अगला प्रश्न है, विकास के संबंध में गलत कथन हम आपको चयन करना है। विकास के संबंध में देखा जाए तो विकास वर्तुलाकार गति होती है, दिशा सिर से पैर की होता है और विकास एक ऐसी प्रक्रिया है, कौन सी प्रक्रिया है? सार्वभौमिक प्रक्रिया है। लेकिन विकास विशिष्ट से सामान्य की ओर होता है, यह कथन गलत है, क्योंकि विकास सामान्य से विशिष्ट की ओर चलता है। क्योंकि जब बच्चा पैदा हो तो कोई विशिष्ट नहीं होता, वह सामान्य होता है, धीरे धीरे विशिष्टता की ओर जाता है। तो ऐसा कहना कि विकास का जो संबंध है विशेष से सामान्य की ओर है, ये हमारा गलत हो जाएगा, इसलिए अकॉर्डिंग टू क्वेश्चन फर्स्ट ऑप्शन सही हो जाएगा। अगला प्रश्न देखिएगा और समझिएगा और आप सभी लोग फीडबैक कीजिएगा कि खेल के मैदान में कौन सा विकास होता है। तो सभी लोग जानते हैं खेल के मैदान में कुछ शारीरिक विकास तो होगा ही होगा, साथ ही साथ मानसिक विकास भी होता है और इसके साथ बच्चा अकेले तो खेलेगा नहीं, समूह में खेलेगा, इसलिए सामाजिक विकास भी हो जाता है। तो ये सारे ऑप्शन जो दिए गए उपरोक्त सभी, ये हमारे खेल के मैदान में सारे विकास जो है विकसित हो जाते हैं या विकसित होंगे। अगला प्रश्न देखिएगा, गर्भदान काल की अवस्था नहीं है। देखिए गर्भदान काल की अवस्था हमारी डिंबावस्था कहलाती है, बीजकरण अवस्था कहलाती है, भ्रूणावस्था कहलाता है। लेकिन जो शैशवावस्था होता है ये गर्भाधान काल की अवस्था नहीं होती है, इसके बाद की अवस्था होती है, जब बच्चा धरती पर आ जाता है, जब बच्चा जो है पैदा हो जाता है, तब के बाद की अवस्था शैशवावस्था कहलाती है। शैशवावस्था, बाल्यावस्था, किशोरावस्था, प्रौढ़ावस्था, ये सारे ऐसी अवस्थाएं हैं और इन सभी अवस्थाओं से भी प्रश्न आने वाला है। जी हाँ, जितने आपके शैशवावस्था, बाल्यावस्था, किशोरावस्था, इन तीनों से प्रश्न इंपॉर्टेंट आने वाले हैं। तो अपने टीटी फैमिली से जुड़े रहिए, preparation को मजबूत कीजिए, बेहतर कीजिए। अगला प्रश्न है कि गर्भ में संतान सर्वाधिक प्रभावित होता है माँ के पोषण से, माँ के टीवी देखने से, आस पड़ोस से या पूर्वजों से। कह सकते हैं प्रश्न आपको इजीली लगते होंगे, लेकिन ये सारे प्रश्न रिपीट हो सकते हैं, एक नए तरीके से पूछे जा सकते हैं, कुछ और इसमें मैसेज जोड़ा जा सकता है। तो गर्भ में संतान सर्वाधिक प्रभावित होता है माँ के पोषण से, क्योंकि कहते हैं अगर माँ सुरक्षित तो जच्चा बच्चा दोनों सुरक्षित, यानी माँ जो खाएगी पिएगी वह सारी चीज़ें बच्चे पर असर करती हैं। यह आपने हमेशा कहा होगा, सुना होगा, सारी चीज़ें आप अच्छे तरीके से जानते भी हैं।
अगला प्रश्न है, मानव जीवन की मनोभौतिक एकता क्या कहलाती है? मन तथा शरीर का विकास, शरीर तथा हड्डियों का विकास, शरीर तथा हृदय का विकास, आत्मा तथा मांसपेशियों का विकास। देखिए मानव जीवन यानी हमारे जीवन में मनोभौतिकता एकता क्या कहलाएगी? तो जो हमारी मनोभौतिक एकता होती है उसी को हम क्या बोलते हैं? मन तथा शरीर का विकास। जी हाँ, मानव जीवन की जो मनोभौतिक एकता होती है कि मन तथा शरीर का विकास दोनों होता है, ये भौतिक एकता है। दो से लेके पाँच वर्ष की आयु क्या कहलाती है बच्चे की? शैशवावस्था, बाल्यकाल, उत्तर बाल्यावस्था या किशोरावस्था। देखिए बाल्यावस्था जो होती है वह छः से लेके बारह वर्ष तक होती है। उत्तर बाल्यावस्था नौ से लेके बारह वर्ष तक होता है। पूर्व बाल्यावस्था नौ से ले छः से लेके नौ वर्ष तक होता है और किशोरावस्था जो होता है बारह से लेके अठारह वर्ष तक होता है। इसलिए शैशवावस्था की अवधि दो से पाँच वर्ष हो जाएगी, वह हमारी शैशवावस्था की अवधि कहला जाएगी। अगला, गर्भ में सर्वप्रथम निर्माण होता है, तो हमने क्या बताया था कि बच्चे का विकास कहाँ से होता है? सिर से पैर की तरफ होता है, इसलिए गर्भ में भी सर्वप्रथम निर्माण सिर का ही होता है। बी ऑप्शन इधर ऑलरेडी आप लोगों का सही हो जाएगा। आइए बात करते हैं अगले प्रश्न, प्यारे प्रश्न की बात कर लेते हैं। बालक के सिर एवं मस्तिष्क का सर्वाधिक विकास किस अवस्था में होता है? प्रौढ़ावस्था, शैशवावस्था, किशोरावस्था या बाल्यावस्था में होता है? सभी कमेंट कीजिएगा। तो बालक के सिर एवं मस्तिष्क का सर्वाधिक विकास जो होता है वह आपके शैशवावस्था में होता है। B option is right answer, note कर लीजिएगा। अगला प्रश्न है, जन्म के समय शिशु में कितनी हड्डियां होती हैं? आपने पढ़ा होगा 206 हड्डियां, आपने पढ़ा होगा 270, आपने पढ़ा होगा 220, आपने पढ़ा होगा 230, लेकिन आपने जो सही सुना होगा वह जन्म के समय शिशु की हड्डियां कितनी होती हैं? 270 होती हैं जन्म के समय। अगला प्रश्न देखिएगा। अगला प्रश्न है, बीजावस्था कहा गया है, तो सभी लोग जानते हैं जो हमारा जीरो से लेकर दो सप्ताह का अवस्था होता है वह बीजावस्था का समय कहा जाता है, बीजावस्था उसको बोला जाता है। अगला प्रश्न देखिएगा। अगला प्रश्न हमारा स्क्रीन पर आ चुका है कि बालक अपनी माँ को पहचानना प्रारंभ कर देता है छः माह, आठ माह, नौ माह या तीन माह में। तो आप सभी लोग जानते हैं बालक अपनी माँ को पहचानना कब से प्रारंभ कर देता है? जब बच्चा थ्री मंथ का होता है, तीन माह का बच्चा जब हो जाता है तो वह अपनी माँ को जो है पहचानना पहचानना शुरू कर देता है। फिर धीरे धीरे अपने परिवार फैमिली को पहचानना शुरू कर देता है। अगर आप अक्सर देखे होंगे बच्चा ऐसा होता है घर परिवार में किसी एक के शख्स के पास जो है हमेशा चला जाता है, उससे ज़्यादा लाड प्यार होता है, उससे ज़्यादा जानता पहचानता है। परिवार में एक शख्स ऐसा होगा, कितना ही बच्चा रो रहा होगा लेकिन उस शख्स के पास जाएगा बच्चा शांत हो जाता है।
तो बच्चा जो है उस व्यक्ति से ज़्यादा प्रभावित होता है, जानना पहचान उसकी ज़्यादा हो जाती है। अगले प्रश्न की बात करेंगे दोस्तों, बालक जो है ज़मीन पर से अपने पसंद की वस्तु उठा उठा लेता है, आपके अनुसार उस बालक की आयु क्या होगी? यानी बच्चे को बोला जाए आपका जो मन पसंद हो उठा लो, खेलो कूदो खाओ पियो, तो उस बच्चा जो है किस आयु पर होगा जो बच्चा अपनी मनपसंद की वस्तु उठा ले सकता है? क्या वह आयु बारह से तेरह माह है, पाँच से छः माह है, तीन से चार माह है या आठ से नौ माह का है? तो अक्सर देखे होंगे बच्चा जब धीरे धीरे खिसकने लगता है, रेंगना शुरू करेगा, खड़ा हो जाएगा दीवार में, किसी वस्तु को पाकर खड़ा हो जाएगा, कुर्सी मेज टेबल। लेकिन जब बच्चा धीरे धीरे चलने लगता है तो कहीं ना कहीं बच्चा पहचाने, आप बोलेंगे बॉल ले आओ, ये चीज़ लाओ, वो चीज़ लाओ, तो बच्चा पहचान लेता है, ले आता है। तो कह सकते हैं आठ से नौ माह। तो बालक ज़मीन पर से अपने पसंद की वस्तु आठ से नौ माह में उठा लेता है, वह जानने लगता है, पहचानने लगता है कि मुझे ये वस्तु चाहिए, मुझे ये वस्तु अच्छी लगती है। ठीक है, इसके बाद हम बात करेंगे प्रश्न की कि बालक के जन्म के समय शिशु के मस्तिष्क का भार कितना होता है। जी हाँ, एक बच्चे के मस्तिष्क का भार कितना होगा? 300 ग्राम, 350 ग्राम, 400 ग्राम या 450 ग्राम हो जाएगा। तो आप सभी लोग जानते हैं बालक के जन्म के समय शिशु के मस्तिष्क का अगर भार पूछा जाता है तो वह दोस्तों हो जाएगा 350 ग्राम, जन्म के समय यहाँ पे अगर पूछा जाता है। और कई बार ये प्रश्न आपका पूछा भी गया है, रिपीट भी हुआ है। अगला प्रश्न आइए आप देखते हैं स्क्रीन पर। दोस्तों सीखने का आदर्श काल माना गया है, क्या वह आपका शैशवावस्था है, बाल्यावस्था है, किशोरावस्था है या आपका वह प्रौढ़ावस्था हो जाएगा? तो आप सभी लोग जानते समझते हैं, ज्ञानी सर्वविख्याता लोग हैं, भावी अध्यापक अध्यापिकाएँ हैं कि सीखने का आदर्श काल माना गया है। जब बच्चा सीखने लगता है और सबसे अच्छा बेहतर तरीके से बच्चा कब सीखता है, तो वह बच्चा दोस्तों सबसे बेहतर और अच्छे तरीके से शैशवावस्था में ही सीखता है। जब जब बच्चा जीरो से लेके पाँच वर्ष तक की अवस्था में होता है, इस अवस्था में बच्चा बेहतर तरीके से सीखते हैं, इसलिए इसको ही सीखने का आदर्श काल माना जाता है। क्योंकि जो चीज़ें आप इस अवस्था में बच्चे को सिखाएंगे वही बच्चा आगे सीखता है, समझता है। अगला प्रश्न देखिएगा दोस्तों, कल्पना जगत में विचरण होता है। देखिए कल्पना जगत में विचरण कब होता है? शैशवावस्था, किशोरावस्था, बाल्यावस्था या शैशवावस्था किशोरावस्था दोनों की बात कर रहे हैं। तो कल्पना जगत में अगर विचरण की बात हो रही तो कहीं ना कहीं शैशवावस्था किशोरावस्था दोनों अवस्थाओं की बात हो जाती है, इसलिए D option according to question आप लोगों का सही हो जाता है। ठीक है, नो डाउट सभी लोग समझ गए होंगे। आइए बात करते हैं अगले प्रश्न की। दोस्तों एक बालक पड़ोसी के घर में अपनी माँ की गोद में खेलता हुआ सो जाता है। उसकी माँ के द्वारा उसके पड़ोसी के यहाँ बिस्तर पर सुलाते हुए रोना प्रारंभ करा देता है। तो आपके अनुसार बालक की आयु क्या होगी? देखिए बालक ऐसे होते हैं, सो तो जाता है लेकिन वो जिस बिस्तर में सोने लगता है उसको आदत सी हो जाती है। और आपको भी ऐसा होता होगा, जहाँ जिस रूम जिस घर जिस जगह में आप सो रहे होंगे तो आपको एक आदत हो जाती है, कैसा भी कितना भी हल्ला हो आप सो जाएंगे। लेकिन कभी अब दूसरे सतह जाएंगे या दूसरे जगह पर जाएंगे, सेकंड प्लेस पे किसी पर जाएंगे तो आपको नींद नहीं आती है। तो ये एक बच्चे पर भी होता है कि अपनी माँ की गोद में सो जाएगा, लेकिन धीरे धीरे मान लीजिए किसी दूसरे पर उसी पे खेलता खेलता सो जाता है, लेकिन अगर उसको वहीं सुला दिया जाए बिस्तर पे तो बच्चा रोना प्रारंभ कर देता है, ये जग जाता है। तो कहीं ना कहीं बालक जो है इसके अनुसार बालक जो है लगभग कह सकते हैं दस माह का होगा। जी हाँ, सी ऑप्शन यहाँ पे सही हो जाए। कोई भी यहाँ पे कहानी कथन जोड़ दिया जाएगा, स्टेटमेंट जोड़ दिया जाएगा और आपसे पूछा जाएगा तो आपका जवाब वही होना चाहिए। अगला है, बालक मुख्य मुख्य रंगों की पहचान कर लेता है, यानी कह सकते हैं बालक जो है रंगों की पहचान कब से करने लगता है। जी हाँ, बालक रंगों की पहचान कब से करने लगता है? पाँच वर्ष से, दो वर्ष से, तीन वर्ष से या चार वर्ष से करने लगता है। तो आप सभी लोग जानते हैं कि बालक रंगों की पहचान तभी करेगा जब बच्चा शब्दों को जानने पहचानने लगता है, जब बच्चा काखा गागा ये बी सी डी बोलने लगता है तो कहीं ना कहीं बच्चा जो है अवधि वह पाँच वर्ष होगा, बच्चा जान जाएगा ये नीला है, पीला है, लाल है, काला है। ये नॉर्मल रंग जो सात रंग होते हैं। अगले प्रश्न की बात करेंगे दोस्तों, मिथ्या परिपक्वता का काल कहा जाता है, किस अवस्था को कहा जाता है? तो मिथ्या परिपक्वता का काल जो आपका होता है छः से लेके बारह वर्ष तक अवस्था, जिसे हम बाल्यावस्था कहते हैं। ये बाल्यावस्था को ही मिथ्या परिपक्वता का काल कहा जाता है। और एक स्टेटमेंट कथन भी है, ठीक है, उस कथन पर भी हम बात करेंगे। दोस्तों छोटे छोटे वाक्यों को बोलना तथा तीन पहिए की साइकिल चलाना यह कार्य किस अवस्था में होता है? शैशवावस्था, बाल्यावस्था, किशोरावस्था या प्रौढ़ावस्था की बात कर रहे हैं। तो आप सभी लोग जानते हैं ऐसे छोटे छोटे वाक्यों को बोलना, तीन पहिए की साइकिल चलाना, ऐसा कार्य बच्चे में शैशवावस्था में होता है, जीरो से लेके पाँच वर्ष, या कह सकते हैं जब बच्चा तीन से लेके चार या पाँच वर्ष तक होता है तो छोटे छोटे वाक्य बोलने लगता है, जो सुनता है, पढ़ता नहीं, बोलने लगता है। जो आप बोलेंगे वही बच्चा सुनकर बोलने लगता है। अगला प्रश्न देखिएगा, कार्ल सी गैरिसन ने किस विधि का अध्ययन किया है? क्या वह आपकी क्षैतिज विधि है, लंबात्मक विधि, सांख्यिकी विधि या प्रयोगात्मक विधि की बात करेंगे तो आप सभी लोग जानते हैं, समझते हैं कि कार्ल सी गैरिसन ने जिस विधि का अध्ययन किया है वह आपकी विधि लंबात्मक विधि। लंबात्मक मतलब कार्ल सी गैरिसन की बात कर रहे हैं। आइए बात करेंगे अगले प्रश्न की। अगला प्रश्न यहाँ पे साथियों दिया गया है कि इनमें से किस घटना की ओर बालक सर्वप्रथम आकर्षित होना प्रारंभ करता है? प्रकाश की ऐसी घटना को बच्चा देखने लगेगा, माँ की ध्वनि को या भोजन के। तो आप देखेंगे, अक्सर आप देखते होंगे कि बच्चे को जो है सर्वप्रथम आकर्षित होना प्रारंभ या आकर्षित बच्चा प्रकाश की ओर होता है। अगर उसको प्रकाश जहाँ दिखाई देगा तो बच्चा वहाँ पे ज़्यादा देखेगा। तो सर्वप्रथम बच्चा जो है प्रकाश की घटना की ओर जो है बालक सर्वप्रथम जो है आकर्षित होता है। अगला प्रश्न देखिएगा, बालक बालिकाओं को सर्वाधिक संयोजन करना पड़ता है। कब करना पड़ता है? जब बच्चा वयःसंधि काल में होता है, किशोरावस्था में होता है, शैशवावस्था में होता है या बाल्यावस्था में होता है। आप सभी लोग जानते हैं, सभी लोग कमेंट कीजिएगा मेरे प्यारे प्यारे भाइयों के प्यारी प्यारी बहनें, गृहिणी जिनका सपना है टीटी एग्जाम को फतेह करना, शिक्षक भर्ती में अव्वल आना, अपने सिलेक्शन, अपने सपने को साकार करना। तो बालक बालिकाओं को सर्वाधिक संयोजन कब करना पड़ता है? जब बालक बालिकाएं वयःसंधि काल की अवस्था में होते हैं।
सभी लोग समझ गए होंगे। सभी मित्रों को जय हिंद, वंदे मातरम। साथियों सभी लोग कमेंट करते रहिएगा। बात करेंगे प्रश्न की कि बालक की जिज्ञासा को किया जाना चाहिए। देखिए प्रश्न यही होते हैं, केवल मैसेज जोड़ दे देते हैं, स्टेटमेंट कुछ और दो जाएंगे, कुछ कहानियाँ, कविता, कुछ ऐड ऐसी चीज़ें कर देते हैं जो हम जो है समझ नहीं पाते हैं। प्रश्न वही है, वही सारी चीज़ें, वही थ्योरी रहेगी, थ्योरी बदल नहीं जाएगी, ठीक है। तो बालक की जिज्ञासा को शांत किया जा सकता है। क्या किया जाना चाहिए? शांत किया जाना चाहिए, आपने पढ़ा भी होगा, ठीक है। सीखना एक जटिल है, सीख-, सीखना एक जटिल मानसिक प्रक्रिया होगी, शारीरिक होगी, सामाजिक होगी या नैतिक हो जाएगी। ठीक, कोई भी चीज़ हमें सीखना है तो उसके लिए जटिल हमारे किस, किससे हम सीखेंगे भैया? शारीरिक, सामाजिक, नैतिक, मानसिक। तो कहीं कहीं हमें सीखना है तो क्रिएटिविटी अर्थात माइंड, सोच, दिमाग लगाना पड़ेगा। दिमाग लगाना पड़ेगा, नहीं सीखना एक जटिल मानसिक प्रक्रिया पर आ जाएगी, इसलिए हमारे यहाँ पे पहला ऑप्शन सही हो जाएगा। इसके बाद बात करेंगे अगले प्रश्न की कि भारत में बाल विकास की शुरुआत कब हुई? 1930 में, 87 में, 79 में या 90 में, 1590 में। ये कह सकते हैं सीडीबी का बेस्ट क्वेश्चन, शायद आप ना जानते होंगे जिसे। तो भारत में बाल विकास की शुरुआत दोस्तों 1930 में की गई थी। नोट कर लीजिएगा, ये सन, ये दिन, दिनांक सब कुछ आपको नोट कर लेना है। और ये 50 क्वेश्चन, पचासवां प्रश्न है कि विकास प्रारंभ होता है गर्भावस्था से, शैशवावस्था से, किशोरावस्था, बाल्यावस्था। देखिए विकास जो होता है जीवन पर्यंत चलता रहता है। एक होता है वृद्धि, आपने पढ़ा होगा, वृद्धि एक स-, निश्चित समय सीमा तक होती है, इसके बाद फिर रुक जाती है। लेकिन विकास जब बच्चा जो है, अ, कह सकते हैं बच्चा के विकास जो है गर्भावस्था से ही प्रारंभ हो जाता है और जीवन पर्यंत चलता रहता है जब तक वह जीवित रहेगा। तो विकास प्रारंभ होता है गर्भावस्था से ही प्रारंभ होता है। चलिए 50 प्रश्न हमारे कंप्लीट हो चुके हैं। चलिए आप सभी के लिए एक मॉक क्वेश्चन दिए जा रहे हैं, आप सभी को एक मॉक क्वेश्चन दिया जा रहा है। इस प्रश्न का जवाब आपको कमेंट करके बताना है कि किस मनोवैज्ञानिक के अनुसार विकास एक सतत और धीमी प्रक्रिया है। जी हाँ, ऐसे कौन से मनोवैज्ञानिक हैं जिन्होंने कहा है कि विकास एक सतत और धीमी प्रक्रिया है? क्या वह कार्लसनिक है, जीन पियाजे जी है, स्किनर है या हरलाक है? चार में से जो भी आपका जवाब हो, जो भी आपका फीडबैक हो, आप लोगों को कमेंट करके बताना है, फीडबैक करके बताना है। तो ये बुद्धि Inteligence के हमने 50 क्वेश्चन जो है कंप्लीट किया। तो I hope सभी लोग, अ, अच्छे तरीके जो है अटेंड किए होंगे। ये 50 प्रश्न बहुत इंपॉर्टेंट दोस्तों, सीटेट एग्जाम की बात करें चाहे अदर।